खसरा रूबेला टीका करण अभियान के दोरान विद्यालों में पढ़ने वाले नो मां से 15 वर्ष दक के बच्चों में खसरा रूबेला टीका लगाई जाने के प्रती विशेश उत्सा देखा गया। शुक्रवार को चिकिच्चा एवं स्वास्ते विबाग के कर्मियों द्वारा अलवर गेट सित संट फ्रांसिस स्कूल के विद्यारतियों को खसरा रूबेला का टीका लगाकर प्रती रक्षित किया गया। आर संट फ्रांसिस सीने सकंडरी स्कूल आजमेर में वैचनेशन यान टीका घरंगा आयोजन किया गया है। डॉक्टर और नर्स यहां बोर उपास्तित है। टेन रूम्स का व्यवस्ता की गई है। टेन टीम आये हुए है। और अभी टीका घरंग चालू है। करीब 1.680 स्टुडेंट्स का टीका घरंग किया जा रहा है। प्लासS LKG तू प्लास 10 तक स्टुडेंट्स जो 15 एस के मीचे है। प्लास LKG से 2nd तक की स्टुडेंट्स का पैरेंट्स के साथ में बच्चाम को बुलाया गया है। पेरेंस आये हुए है और ठीका करन के बाद हाफ आने और केडी उन्हों अंडर ऑप्सरवेशन में रता गया है और प्रोग्राम अभी भी जारी है यह सफरताव कुर्वग संबन्यों गोर रहा है स्कूल में रक्षा बंदन और एद की बहुत बहुत हारदिक शुब कामना है आओ हम सब मिलकर इन तोहारों को हर्श ल्लास और खुशी के साथ मनाएं सदेव आपका एबन बाटे 15 अगस रक्षा बंदन और बक्राईद की हादिक शुब कामना है और मैं आपके चैनल के माद्दम से हमारे जिले के राजस्तान के सभी देश वासियों से मैं यही निवेदन करता हूँ कि मैं हमारा देश और हमारा राज्य विकास करें उन्नती करें आगे बड़े खुशाल बनें यही मेरी शुब कामना है सभी परदेश वासियों और अजमेर वासियों को मेरी तरफ से करतंता दिवस और रक्षा बंदर की मेरी तरफ से बहुत बहुत शुब कामना है और मैं यही कामना करूंगा के पूरे देश और समय आमन और चेन रहे और पलस जो मोधी जी ने इत्ता अच्छा काम करा है 370 के दारा हटा के पूरे देश को कश्मीर जो हमारा था हमारा रहेगा और अब पूरा का पूरा हमारे परिवार का एक हिस्सा है इसके लिए मैं मोधी जी को सतंता दिवस और रक्षा बंदर पे बहुत बहुत शुब कामना है देता न्यूज आपको कैसी लगी इसके लिए हमें कमेंट बॉक्स में आपके अमुले सुझाओ दीजिए और इस वीडियो को लाइक को शेयर करें आपके लिए में करें झाल प्रया झाल क्या थाल प्रया थाल झाल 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 झाल